Hello and what's up beautiful people, how are you all? I hope you all are fine and doing very very well. आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं sayid ahmad khanthe the aligarh movement। Aligarh movement जो स्टार्ट की थी sayid ahmad khan ने, sir sayid ahmad khan ने, ठीक है, ये एक सोशियो रिलीजियस रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट थी। इससे पहले दो मूवमेंट्स हमने पढ़ ली हैं, ब्रह्मो समाज और आर्य समाज। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको प्लेलिस्ट में वो सारी की सारी वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, aligarh movement के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बैकग्राउंड देखेंगे कि aligarh movement क्यों स्टार्ट होती है, किस वजह से स्टार्ट होती है, और उसके बाद sir sayid ahmad khan की हम इसमें contribution देखेंगे कि क्या contribution रही है। ओके, बस आप पेन और पेपर लेके बैठ जाइए मेरे साथ साथ, ताकि आप भी मेरे साथ ये नोट्स बना सको और एग्जाम टाइम में आपको पढ़ने में आसानी हो। या अगर आपको यही handwritten notes चाहिए हो पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप मुझे व्हाट्सएप पर या फिर Instagram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, आपको ये रीजनेबल रेट्स पे मिल जाएंगे। The first point is the unsuccessful 1857 war of revolt made the British believed that Muslims were responsible for the uprising. जो 1857 का रिवोल्ट हुआ था वो अनसक्सेसफुल रहा था, ठीक है, ये तो आपको पता होगा। 1857 का रिवोल्ट पढ़ा दिया है मैंने, वो वीडियोस भी आपको इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। और उससे क्या हुआ, ब्रिटिशर्स को ये लगा कि मुस्लिम्स इस अपराइजिंग के लिए जिम्मेदार हैं। ये जो रिवोल्ट हुआ ये किन की वजह से हुआ, ये मुसलमानों की वजह से हुआ, ये ब्रिटिशर्स का मानना था। After revolt 1857, British started treating Muslims brutally with revengeful and merciless punishments. तो रिवोल्ट खत्म होने के बाद जब इन्होंने रिवोल्ट को दबा दिया, रिवोल्ट को खत्म कर दिया अंग्रेजों ने, ब्रिटिशर्स ने फिर मुस्लिम्स को ब्रूटली ट्रीट किया, इनको मारा पीटा, रिवेंजफुल और मर्सीलेस पनिशमेंट्स दी, इनसे बदला लेने के लिए और बेरहमी से इनको जो पनिशमेंट्स मिलती थी मुस्लिम्स को बड़ा अजाब किया इन्होंने। कुल मिला के ये बात कि ब्रिटिशर्स को ये लगा कि रिवोल्ट के रिस्पॉन्सिबल यही मुसलमान लोग हैं और मुसलमानों से अब वो बदला लेने लगे, वो रिवेंज लेने लगे। The Mughal Empire came to an end and religious education were banned from schools and madrasas. Mughal Empire जो थी वो खत्म हो गई, ठीक है, और रिलीजियस एजुकेशन जो थी उस पर भी बैन लगा दी गई। स्कूल्स के अंदर, मदरसास के अंदर जो तालीम दी जाती थी, दीनी तालीम या इस्लाम की तालीम, उस पर पाबंदी लगा दी ब्रिटिशर्स ने, जो कि बहुत ही बड़ा पॉइंट था, जो कि बहुत ही बड़ा मसला था मुसलमानों के लिए, ठीक है, क्योंकि वो अपनी नॉलेज को, अपनी एजुकेशन को वो बंद नहीं कर सकते थे, वो टॉर्चर झेल सकते थे, लेकिन दीनी तालीम को स्प्रेड करने के लिए वो पीछे नहीं हट सकते थे। तो ये बहुत खत-, खतरनाक चीज़ इन्होंने अंग्रेजों ने की थी। The brutality of British made Muslims aggressive and modern idea of religious reformist reform began to appear. तो ये जो ब्रूटैलिटी थी, ये जो जुल्म हो रहा था, जो ब्रिटिश कर रहे थे मुस्लिमों के ऊपर, इनसे मुसलमान एग्रेसिव हो गए। तो मुसलमानों के अंदर अब जज्बा आने लगा, जोश आने, इन्होंने कहा कि नहीं भाई, हमने जुल्म बहुत सह लिया है, हमें अब कुछ करना चाहिए। तो इन्होंने, इनके पास आइडियाज आने लगे रिलीजियस रिफॉर्म के कि किस, किस तरह से हम रिफॉर्म कर सकेंगे अपने रिलीजन को, कि कैसे हम ब्रिटिशर्स के साथ मिक्स होके इनके अंदर ही काम करके इनको भगाएंगे और इनके साथ मिलके जो इनकी अच्छी चीजें उनको सीखेंगे और इनको यहां से निकालने की भी कोशिश करेंगे। The most important reformer among Muslims was sir sayid ahmad khan. जो सबसे इंपॉर्टेंट रिफॉर्मर है मुस्लिमों के, इसमें, इस मूवमेंट में वो थे कौन? सर सैयद अहमद खान, जिन्होंने aligarh movement स्टार्ट की है। चलिए जी, बढ़ते हैं आगे। His greatest achievement was the foundation of the Mohammedan Anglo Oriental College at Aligarh in 1875, which is now known as AMU और aligarh muslim university. इसकी सबसे बड़ी अचीवमेंट जो थी सर सैयद अहमद खान की, वो यही थी कि इन्होंने फाउंडेशन डाली थी मोहम्मदियन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की, ठीक है, जो मिक्सड एक स्कूल, एक कॉलेज था, ठीक है, मोहम्मदियन एंग्लो ओरिएंटल जिसका नाम था पहले, कब? अलीगढ़ के अंदर ये 1875 में इसकी फाउंडेशन डाली थी, लेकिन अब उसका नाम aligarh muslim university पड़ चुका है, जिसके लिए लोग तरसते हैं वहाँ जाने के लिए, वहाँ पढ़ने के लिए, ठीक है। यहाँ aligarh muslim university में रिलीजियस टीचिंग्स के साथ साथ वहाँ पे मॉडर्न एजुकेशन भी दी जाती है और कई प्रोफेशनल डिग्रीज भी कराई जाती हैं। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ aligarh movement, ये जो aligarh movement स्टार्ट हुई इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, इनका क्या मानना था, क्या किस चीज पे बिलीव करते थे सर सैयद अहमद खान, इन्होंने क्या कहा? To build a relationship of understanding between Muslims and British. इन्होंने कहा कि हमें एक रिलेशनशिप को बिल्ड करना पड़ेगा, अंडरस्टैंडिंग हमें बिल्ड करनी पड़ेगी मुस्लिम्स और ब्रिटिश के दरमियान। To motivate Muslims to learn English, हमें मुस्लिम्स को मोटिवेट करना है कि वो इंग्लिश भी सीखे, हमें अपने दीन के साथ, अपने रिलीजन के साथ साथ इंग्लिश को भी सीखना है, ताकि हम उन लोगों से बात कर पाए, उनके प्लान्स को समझ पाए, उनके एजेंडा जो है, प्रोपेगेंडा जो है वो समझ पाए। तो उसके लिए हमें दूसरे लोगों की भाषा को सीखना जरूरी है। Okay, let me adjust it. Learn British education without compromising Islamic lessons and teachings. ठीक है, ये इन्होंने अच्छी बात कही थी कि ब्रिटिश एजुकेशन को तो सीखना है हमें, हमें पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, कोई शर्म नहीं करनी चाहिए, पढ़ना सब कुछ है, ब्रिटिश एजुकेशन भी लर्न करनी है, लेकिन इसके साथ साथ हमें अपनी जो इस्लामिक लेसन्स और इस्लामिक टीचिंग्स हैं उनको कंप्रोमाइज नहीं करना है। ठीक है, हमें ये नहीं सोचना है कि हम इस्लामिक लेसन्स टीचिंग्स को छोड़ के ब्रिटिश एजुकेशन उठा लें, नहीं, हमें दीनी तालीम के साथ साथ इनकी तालीम को भी लेना है। Syed Ahmad Khan advocated the removal of many social discriminations that were prevailing in the community. Sir Syed Ahmad Khan के टाइम पीरियड में कई सारी सोशल डिस्क्रिमिनेशंस जो प्रिवेल हो रही थी society में उनको खत्म किया है, ठीक है, उनको हटाया है। Promotion of Urdu language, Urdu language को प्रमोट करवाया है, ठीक है, ये मूवमेंट का एम था, ऑब्जेक्टिव था कि उर्दू लैंग्वेज को भी प्रमोट किया जाए। He wanted Muslims to organize and consolidate their positions through good relations with British rulers. Sir Syed Ahmad Khan ने जो मुस्लिम रूलर्स थे या जो मुस्लिम लोग थे इनको ऑर्गेनाइज किया, इनको समझाया कि आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करने के लिए आप अच्छी रिलेशन रखो ब्रिटिशर्स के साथ, हमें अपने दुश्मन के साथ भी अच्छी रिलेशन रखनी है, उनको भगाना है लेकिन किसी तरीके से। ये भी मतलब गांधी जी के एजेंडे को फॉलो करते थे, नॉन वायलेंस पे यकीन रखते थे। Syed Khan try to establish Hindu Muslim unity. इनका यह भी मकसद था कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी को एस्टैब्लिश किया जाए, हिंदू और मुसलमानों को एक बनाया जाए, इनके अंदर यूनिटी लाई जाए ताकि ये मिलके काम करे और मिलके ये अपने कौम को आज़ाद करे। तो ये था sayid ahmad khanthe aligarh movement और aligarh movement की मेन ऑब्जेक्टिव्स। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर ले। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं दलित मूवमेंट्स, ज्योतिबा फूल और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की इसमें कंट्रीब्यूशन पढ़ेंगे। ठीक है, इस वीडियो को देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस करना पड़ेगा ताकि जब भी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।